गर्मियों में अगर हमें ठंडी ठंडी आइसक्रीम मिल जाए तो दोस्तों क्या कहने ना तो चलिए मिलकर बनाते हैं आज घर पर बिल्कुल आसान तरीके से, कम सामान से और बिल्कुल tasty बाज़ार जैसी कुल्फ़ी। तो यहाँ पर मैंने भारी तले की कढ़ाई ली है और एक चम्मच पानी डाला है। एक लीटर मैंने दूध यूज़ किया है। पानी इसलिए डाला ताकि दूध हमारे नीचे जले ना, चिपके ना। और उसके बाद मैंने लिया है ये नारियल। नारियल वाली कुल्फ़ी हम बना रहे हैं तो इसका छिलका मैंने उतार दिया है ब्लैक पार्ट। दूध को हम बॉईल कर लेंगे और एक कटोरी जो है मैं दूध यहाँ पर अलग से निकाल रही हूँ, इसका हमें बाद में यूज़ करना है। दूध को हम यहाँ पर पकाएँगे, थोड़ा सा इसको हम हाफ़ कर लेंगे मतलब इसकी क्वांटिटी आधा रह जाए इतना। और ये जो नारियल है, देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर इसको पीस लिया है और एक साथ मिक्सी को नहीं चलाया, थोड़ा चलाया, फिर रोक दिया, फिर चलाया, फिर रोक दिया, इस तरीके से एक साथ चलाएँगे तो इसका तेल निकल जाएगा। उसके बाद मैंने चीनी डाली, दूध डाला और इसको फिर से पीस लिया है। कुल्फ़ी में चीनी थोड़ा सा ज़्यादा ही डलती है क्योंकि ठंडा होने के बाद हमें कम लगती है, इसलिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। दूध भी देखिए हमारा आधा हो गया है लगभग। अब लिया है मैंने ये कस्टर्ड पाउडर, वनीला फ्लेवर का मैंने लिया है और ये सिर्फ एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है, ज़्यादा नहीं लेना है। इससे थोड़ा सा फ्लेवर भी आएगा और दूध हमारा गाढ़ा भी हो जाएगा। तो ये आपको किसी भी सुपर मार्केट में या फिर किराना के स्टोर पर मिल जाएगा। इसे हम डालेंगे और लगातार इसको हम दूध को हिलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ या फिर लम्स ना रह जाए। दूध में जो भी मलाई आ रही थी उसे भी फ्रेंड्स मैं यहाँ पर पका रही थी। तो दूध देखिए हमारा थिक हो गया है। अब इसमें देखिए हम पेस्ट डाल देंगे जो हमने तैयार किया था। तो थोड़ा सा दूध मैंने जार में डाला और इसको अच्छे से मैंने निकाल दिया ताकि पूरा पेस्ट हमारा निकल जाए। फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया है। इसे भी मैंने पाँच सात मिनट पकाया। उसके बाद इसे मैंने गैस से उतार कर रख दिया और कढ़ाई हमारी गर्म रहती है तो थोड़ा देर कढ़ाई को चला देंगे ताकि दूध हमारा नीचे लगे ना। उसके बाद आप किसी भी बर्तन में अपनी आइसक्रीम को जमा सकते हैं। कुल्फ़ी के मोल्ड है तो उसमें भी आप जमा सकते हैं। मैंने ग्लास भर दिए हैं। और अब देखिए यहाँ पर लिया मैंने फॉइल पेपर, ये हम रैप कर देंगे। अगर खुला इसको रखेंगे तो इसके ऊपर जो है बर्फ़ जम जाएगी। इसे अब हम रेफ्रिजरेट कर देंगे फ्रेंड्स। और एक लीटर दूध से देखिए इतना कुल्फ़ी बन गई है कि आप इसे दो तीन दिन आराम से खा सकते हैं। बाकी तो आपके ऊपर डिपेंड करता है फ्रेंड्स आप खाते कितनी है। तो दो गिलास तो देखिए हमारे ख़त्म हो गए हैं और दो बचे हैं, तो आपको मैं निकालना भी दिखा रही हूँ कैसे निकलेगा। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से जम गई है। अब एक कोई भी आप पानी का बर्तन लीजिए, उसमें अपना कुल्फ़ी वाला बर्तन रखिए, थोड़ा सा इसे हिलाइए। देखिए हाथों से गर्माहट देंगे ना, और उसके बाद आप कोई भी नाइफ लीजिए और आराम से इसको घुमाते हुए निकालिए फ्रेंड्स, बिल्कुल आसानी से निकल जाएगी। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है तो जब आपने कुल्फ़ी को जमाई थी तो ऊपर से आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने वो नहीं किया था क्योंकि मेरा बेटा ड्राई फ्रूट्स वाले खाता नहीं है, तो मैंने प्लेन नारियल वाली इसको बनाया। और ये देखिए बिल्कुल बाजार जैसी हमारी कुल्फ़ी बन करके तैयार हो गई है। इसे आप पीसेस में कट कर सकते हैं और चाहे तो इसे और भी आप छोटे पीसेस में कट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए बन गई है हमारी कुल्फ़ी, एंजॉय कीजिए। आप भी ज़रूर बनाकर देखना फ्रेंड्स, बहुत tasty ये बनी थी और अपने फीडबैक ज़रूर मेरे साथ शेयर करना। चलिए फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। Bye bye.